Hello students, welcome back to my YouTube channel real experience by Nikhil. ये वीडियो बनाना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। तो जो मैं अभी ऑस्ट्रेलिया में देख रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग ये वीडियो बना रहा हूँ और उन स्टूडेंट्स को ये इन्फॉर्मेशन या एडवाइस कह लो देना चाहता हूँ कि जो लोग ऑस्ट्रेलिया में आते हैं या किसी भी कंट्री में जाते हैं, अगर आप स्टूडेंट वीज़े के ऊपर आते हैं तो स्टूडेंट वीज़े की जो कंडीशंस हैं उसको पूरी करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वो पूरी नहीं करते हैं, इन फ्यूचर में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है पीआर हासिल करने में। एक किस्सा बताने वाला हूँ। मोस्टली स्टूडेंट क्या करते हैं, उनका मेन पर्पस होता है बाहर आना। स्टडी तो एक तरह का बहाना होता है मोस्ट ऑफ द केसेस, ठीक है। आपने स्टडी भी करनी है और लोग जो आते हैं स्टूडेंट्स ख़ास तौर के ऊपर, बल्कि हर कोई, वो आता है यहाँ पर पैसा कमाने के लिए। अगर आपका स्टूडेंट वीज़ा है उसके अंदर आपको जो कंडीशंस हैं वो मेंटेन रखनी होंगी। अगर आप पीआर बेसिस के ऊपर आते हो उसकी कंडीशंस अलग होती हैं। अगर आप किसी टीआर के ऊपर आते हो, वर्क वीज़ा के ऊपर आते हो, तो उनकी कंडीशंस अलग-अलग होती हैं। तो देखने में ये आया कि स्टूडेंट यहाँ पर जब आता है, किसी भी कंट्री की बात कर लो आप, किसी भी country, Canada, Australia, America, not even मैं ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहा हूँ, तो उसमें क्या करते हैं स्टूडेंट, ये मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, आप भी समझ जाना। अगर आप एज ए स्टूडेंट आ रहे हैं ना, तो ये वीडियो आपके लिए है और लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर आपने पैसा कमाना शुरू कर दिया, ठीक है, अगर आपने स्टूडेंट वीज़े के रिलेटेड जो कंडीशंस हैं वो पूरी नहीं की तो आपको पंगा पड़ेगा। अब ध्यान से सुनना स्टोरी को। बहुत सारे स्टूडेंट मैंने ऐसे देखे हैं, वो बाहर आ जाते हैं लेकिन अपनी स्टडी की तरफ ध्यान नहीं देते, स्टडी को छोड़ ही देते हैं, उनकी फ़ीस ही नहीं भरते हैं, वैसे ही रहना शुरू कर देते हैं, एक साल, दो साल, डेढ़ साल इलीगल। तो ये गलत बात है। तो कल को अगर आपने स्टेटस डालना, मतलब अपनी पीआर डालनी है, तो सारा का सारा स्टेटस वहाँ पर पूछा जाएगा, आपने क्या किया है, कितने देर यहाँ पर रहे हो, कौन से वीज़े के ऊपर रहे हो, तो आपको वो सारी चीज़ें बताएंगे कि ये ऐसा है। अगर उसमें आपने मान लीजिए एक साल आपने काम नहीं किया, सिर्फ पैसा कमाने में लग गया वैसे ही, तो वो एक साल का डिफ़ाइन करना आपको मुश्किल हो जाएगा, तो आपकी पीआर भी मुश्किल हो जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर स्टडी छोड़ के काम की तरफ, पैसे की तरफ ध्यान देना शुरू कर देते हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ कि पैसा मत कमाओ, लेकिन अपना स्टेटस जो है लीगल वे के साथ जितनी देर तक आप फॉरेन कंट्री में हो वो बना के रखो। उनकी कंडीशंस ज़रूर आपने पूरी करनी है। सिर्फ पैसा ही ज़रूरी नहीं है, क्योंकि थोड़े टाइम के लिए अगर आप पैसा कमा लोगे छः या सात साल, फिर बाद में दिक्कत आ जाएगी, आपको ऑस्ट्रेलिया जाना पड़ेगा। मैंने ऐसे कई देखे हैं, छः से लेकर आठ साल तक लोग यहाँ पर रहते हैं, स्टूडेंट वीज़े के ऊपर आते हैं, बाद में जब पीआर डालनी होती है तो वो पंगा पड़ जाता है, वो उनको वापस जाना पड़ता है। अब छः सात साल बंदा जो बाहर रह लेगा, उसके अंदर मतलब वो अपनी होम कंट्री में कैसे सरवाइव कर पाएगा? सारी चीज़ें तो यहाँ पर पता लगी हैं। तो मोटी मोटी बात सुन लो, स्टूडेंट जो नए आ रहे हैं, मन में ये मत बना के रखो, आपको बहुत सारे आपके फ्रेंड्स मिल जाएंगे, रिलेटिव मिल जाएंगे या कोई भी मिल जाएगा कि तू काम कर, कोई दिक्कत नहीं है, पैसा कमा, देखी जाएगी क्या होगा, कोई बात नहीं। ये कहना ईजी है, एक बार सोच के देखो, ये कहना ईजी है सिर्फ। आपकी अगर यहाँ पर हस्ती बन जाएगी ना, तो वहाँ पर आपका दिन नहीं लगेगा, तो आप वहाँ से ऑस्ट्रेलिया या कनाडा आने के लिए तरस जाओगे। सो डिपोर्ट होने से अच्छा ये है कि अपनी कंडीशन को मेंटेन करके रखो। मेरा इसमें कोई बेनिफिट नहीं है, ना ही मैं व्यूज़ लेने के लिए वीडियोस बनाता हूँ। कई लोग तो ये कहते हैं कि मैं एडसेंस के चक्कर में वीडियो बनाता हूँ, पाँच छः हज़ार से मेरे को क्या फ़र्क पड़ेगा, ऑस्ट्रेलिया में बैठा हूँ, पाँच छः हज़ार की कीमत क्या है, एक हफ्ते का सामान आता है सिर्फ खाने पीने का पाँच छः हज़ार का। उसके लिए मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ, मैं लोगों को ये बताने के लिए वीडियो बनाता हूँ ताकि आप लोग समझ पाएँ यहाँ की सिचुएशन घर बैठे ही। जब मैं ऑस्ट्रेलिया आया था, आज से चार पाँच साल पहले की बात है, लोग ऐसी वीडियो नहीं सी डालते, लेकिन मुझे लगा कि ये डिफ़िकल्टी मेरे पास आ रही है, क्योंकि रियलिटी बेस्ड वीडियो बहुत कम मैंने देखी है यूट्यूब के ऊपर, हर एक टॉपिक के ऊपर। तो मैंने उसी टाइम के ऊपर सोच लिया था जब मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया था कि मैंने जो वीडियोस बनानी है हमेशा रियलिटी बेस्ड बनानी है, जो एक्चुअल में है। अभी भी विश्वास नहीं करोगे, सुबह का टाइम है, मैं सुबह उठा हूँ और मैंने ये टॉपिक लिख लेता हूँ कि मुझे कौन कौन से टॉपिक कवर करने हैं। ये देखिए, ये टॉपिक लिखे होते हैं, ये मैंने ट्वेंटी मिनट्स वाला इंग्लिश की वीडियोस बनाती हैं, ये वाला लिखा हुआ है क्लॉक वाला, सभी का मैंने टॉपिक लिख लेता हूँ ताकि मुझे वीडियोस कौन कौन सी बनानी है जो लोगों के मैसेजेस आते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा मैं वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ ताकि आप लोगों को बता पाऊँ। ये नहीं है कि एडसेंस के चक्कर में, एडसेंस के चक्कर में कोई नहीं बैठा भाई यहाँ पर, वो वो बैठे हैं जो लाइक ज़्यादा व्यूज़ हैं, ज़्यादा मल्टी मिलियंस हैं और मिलियन में उनके सब्सक्राइबर्स हैं। मेरे भी हो जाएंगे मिलियन में, एक लाख सब्सक्राइबर मैं सोच रहा हूँ कि जल्दी हो जाए। अभी तो सिक्सटी थाउजेंड सब्सक्राइबर के पास में है मेरा चैनल, तो अगर आपकी आ, प्यार रहा तो ये एक लाख के ऊपर भी पहुँच जाएगा। तो मेन मुद्दा ये है।
कि यहाँ पर आपने अपना स्टेटस नहीं तोड़ना है, जो मर्जी कर लो। यहाँ पर भले ही आपको ज़्यादा पैसा मिल जाए, ये बात अपने ध्यान में रखना कि nikhil सर ने बताया था कि मेंटेन करके रखनी है सारी, ये बात ध्यान में रखो, ठीक है। और दूसरी बात मैं आपको बताऊंगा कि स्टूडेंट का यहाँ पर अभी कोरोना वायरस के करके थोड़ा सा कम हो रहा है, काम थोड़ा कम है, लेकिन आप ऐसा कर सकते हैं, अगर आप इंडिया में बैठे हैं, ऑस्ट्रेलिया में बैठे हैं, कनाडा में बैठे हैं, फ्री बैठे हैं, लॉकडाउन है, आप उसमें गूगल के ऊपर फ्री सर्टिफिकेशंस के कोर्सेज होते हैं। डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स हो गया, फ्री सर्टिफिकेशन कोर्सेज गूगल के, वो कर लो। यहाँ पर आकर आपको बेनिफिट होगा जॉब ढूंढने में, टेक्निकल जॉब। तो फ्री टाइम में यूटिलाइज़ करो, ये मत देखो बाहर जाना है, कब खुले, ये होगा वो होगा, वो जब खुलना है तो खुल ही जाना। अभी डेढ़ दो महीना सो, आ, चुप ही बैठो आप, अभी नहीं खुलने वाला कुछ भी, डेढ़ दो महीने मेरे हिसाब से जो हालात चल रहे हैं। हालांकि केसेस कम हो रहे हैं, मैं तो चाहता हूँ कल में खुल जाए, लेकिन देखते हैं what will happen in future. So मेरा ये मानना है कि जो लोग फ्री बैठे हैं वो फ्री सर्टिफिकेशन कोर्सेज कर लो, गूगल के ऊपर सर्च करो फ्री गूगल सर्टिफिकेशंस और उनको घर बैठे कोशिश करो। ये आपको सर्टिफिकेट जब मिल जाएगा ना, इम्पोर्टेंट होगा ऑस्ट्रेलिया में, इसकी वैल्यू बढ़ेगी अगर आपने इसको कर लिया। मैं एक, अ, जॉब इंटरव्यू में गया था, मैं आपको बताता हूँ। तो मेरी जो स्पेशलिटी है वो है डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है। मैं डिजिटल मार्केटिंग हूँ, मार्केटिंग स्पेशलिस्ट हूँ। तो डिजिटल मार्केटिंग में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, एस ई ओ आ जाता है, H T M L, D H T M L, JavaScript, Ajax, web designing, digital marketing में email marketing, S E O marketing, internet marketing, P P C, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, वो मैं काम करता हूँ अपना, ठीक है। तो मैं एक जॉब इंटरव्यू के लिए गया था, उन्होंने मेरे को पूछा कि आपकी गूगल सर्टिफिकेशन है? सॉरी, अभी सोकर उठा ही था मैं, क्योंकि बाद में मेरे को लगेगा कि आज मेरा शेड्यूल बहुत बिजी है तो वीडियो नहीं बन पाएगी, तो इसलिए मैं दो वीडियोस बनाऊंगा। दूसरी वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ मेरा दो महीने का experience ऑस्ट्रेलिया में कैसा रहा। अगर आप विलिंग हैं वो भी देख लेना, उसका भी मैं प्रीमियर डालने वाला हूँ। तो उन्होंने मेरे को पूछा कि आप गूगल सर्टिफाई हैं? तो मैंने कहा नहीं। हालांकि ये चीज़ें आती हैं, मैं करने भी वाला था। एक्चुअली गूगल के ऊपर ना आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, फ्री कोर्सेज मिलेंगे। अरे भाई वो कर लो, सीख लो, फोटोशॉप सीख लो, कुछ तो सीखो घर बैठे। बस ये मत सोचते रहो कि कब खुले कब खुले। Time is money, money is time. ये बात अपने ध्यान में रख लो कि आपने एक बात सुनी थी, time is money, money is time. अगर आप किसी को टाइम दे रहे हो या पैसा दे रहे हो, बोथ are same. यहाँ पर ऐसे वैल्यू है।
तो आपने अभी से गूगल के ऊपर आज मेरे को प्रॉमिस करो, बेनिफिट आपका है भाई, आपका है, मेरा नहीं है। फिर भी मैं एक स्टेप उठा रहा हूँ कि चलो आपको बता दूँ कि क्या क्या सिचुएशन चल रही है, आप तैयार होकर आओ। फिर मत कहना मुझे जॉब नहीं मिल रही, ये नहीं हो रहा, मुश्किल है भाई, दो तीन महीने हो गए, चार महीने हो गए। एक तो टाइम आपको वैसे भी लगेगा क्योंकि आप नए आए हो और ऊपर से आपके पास कोई चीज़ ही नहीं होगी तो नौकरी कहाँ से मिलेगी। एक बंदा आया है प्लस टू करके, दूसरा भी प्लस टू करके आया है, एक बंदे के पास गूगल सर्टिफिकेशन हैं, दूसरे बंदे के पास कुछ नहीं है, तो प्रायोरिटी किसको मिलेगी? खुद समझदार हो आप, खुद डिसीज़न ले सकते हो आप अपना। तो प्रायोरिटी उनको मिलेगी जिसके पास ज़्यादा चीज़ें होंगी। यहाँ पर अगर आपके पास टैलेंट है तभी उसकी वैल्यू है, वैसे कोई वैल्यू नहीं। सिंपल बंदा क्या करता है आजकल के टाइम के ऊपर, पढ़ता रहता है और कुछ नहीं करता, पढ़ लिया बस बात ख़त्म। अगर आपने लाइफ में सक्सेस पानी है उतनी देर तक स्ट्रगल चलेगा आपका जितनी देर तक आप अपने डेस्टिनेशन तक ना पहुंच जाइए। जितनी देर तक आपका जो गोल है वो सेट कर दिया अगर आपने, और उसको पाने के लिए क्या कर रहे हो आप, क्या कर रहे हो? अच्छी नौकरी चाहिए, अच्छा पैसा चाहिए, गाड़ी चाहिए, बंगलो चाहिए, बड़ी चीज़ें चाहिए। सोचते रहना, सोचते रहना, सोचते ही कुछ नहीं होता। अगर थाली में रोटी पड़ी है, खानी तो खुद ही पड़ेगी उठाकर, हाथ तो हमारा ही होगा। घर वाले तो रोटी दे सकते हैं, घर वालों ने हमारे को बड़ा कर दिया, रास्ते पे खड़ा कर दिया, चलना तो हमें ही है ना। सोचना बंद करो गाइस, थिंक पॉजिटिव शुरू करो आज से, ताकि आपको जो फ्यूचर है आपका वो अच्छे से ब्राइट हो सके। लोगों से पूछो, मिलो, एक्सपर्ट से बात करो कि मैं क्या करूं, कैसे करूं, प्रैक्टिकल नॉलेज कैसे लूं, एक्सपीरियंस्ड कैसे बनूं। जब आपको experience आ जाएगा काफ़ी चीज़ों के सामने, अगर आपके अगर आ भी जाएगा तो आपको नॉलेज होगी तो आप बोल सकते हो। अब सोचो ध्यान से, मान लीजिए मैं प्लस टू करके बाहर निकला, बैचलर करके बाहर निकला, मास्टर डिग्री करके बाहर निकला, मास्टर डिग्री कर ली, थ्योरेटिकल नॉलेज है सिर्फ, अच्छे नंबर ले लिए। चार बंदे जब खड़े हुए प्रैक्टिकल नॉलेज की बात कर रहे हैं तो आप भी बीच में खड़े हो, तो अगर आपको उनकी बातें समझ आ रही हैं लेकिन आप उनके बारे में कुछ बोल नहीं पा रहे, तो बेनिफिट क्या हुआ बैचलर मास्टर का, मेरे को बताना ज़रा। कोई बेनिफिट नहीं हुआ। सो जितनी देर तक आप घर पे बैठे हो, बाहर बैठे हो, ऑस्ट्रेलिया आना चाहते हो, कनाडा जाना चाहते हो, जहाँ पर मर्जी जाना चाहते हो, पहले अपने आप को तैयार कर लो। ये मौका मिलेगा, वाप, वापस नहीं मिलेगा ये मौका, इसको उठाओ।
बाकी कोई और क्वेश्चन है, कुछ गलत कह दिया हो, वैसे मैंने तो आपको अपनी तरफ से पॉजिटिव ही बताया है सारा, आपको प्रेरित किया है। मेरे को इंग्लिश के वर्ड भूल रहे हैं थोड़े थोड़े, हिंदी भी मैं बीच बीच में बोल रहा हूँ, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स क्या कहते हैं कि आप हिंदी में वीडियो बनाओ भाई, हमारे को हिंदी समझ आती है, पंजाबी समझ नहीं आती। तो जो पंजाबी हैं वो हिंदी भी समझ लेते हैं, तो मतलब ये कहने का है दोनों कवर हो गए। तो अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है पूछ सकते हैं। Best of luck.